Lucknow super giants जिसने दोस्तों KL RAHUL को छोड़ दिया। उम्मीद है दोस्तों KL RAHUL को lucknow super giants छोड़ेगी, क्योंकि दोस्तों हम सभी ऐसा उम्मीद करते हैं, झगड़ा तो होते रहते हैं और फॉर्म खराब भी होते रहे, पर दोस्तों इस सीजन तो कुछ नया ही देखने को हमसे को मिल रहा है कि KL RAHUL को lucknow super giants ने छोड़ दिया है और अभी सुनने को ऐसा मिला है कि वो आरसीबी में भी जाने वाले। उस चीज के बारे में डिस्कशन बाद में करें। So let's talk about the lucknow super giants की क्या रिटेंशन रहने वाली है, आखिर वो कितने खिलाड़ी को रिटर्न किया है, कितना पैसा बचा है और किस किस खिलाड़ी को कितना रुपए दिए, सारा चीज डिस्कशन होगा आज के इस वीडियो में। प्लीज लास्ट तक बने रहिए, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए, जिसका नाम है क्या है Cric Ammy और मैं हूं अरमान वक्स। सो lucknow super giants की बात की तो lucknow super giants ने भी 5 खिलाड़ी को रिटर्न किया है और सबसे ज्यादा पैसा जो इसने जो खर्च किए हैं वो निकोलस पूरन पे किया है, यानी कि विराट कोहली की जैसा इनको भी 21 करोड़ रुपए दिया गया है। तो ये बम जो फूटा वो दिवाली के लिए फूटा। सुनो दोस्तों, पूरन जो कि 21 करोड़ में इनको रिटर्न किया गया। फिर उसके बाद दोस्तों शायद इनको कैप्टनसी भी दी जा सकती है, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। फिर रवि बिश्नोई को 11 करोड़ में दिया गया, खरीदा गया। मयंक यादव को भी 11 करोड़ में खरीदा गया। और मोहसिन खान, सोच सकते हो ये फास्ट बॉल को छोड़ने वाले नहीं है, मोहसिन खान को अपने टीम में रखेंगे रखेंगे और 4 करोड़ में रिटर्न करेंगे करेंगे अनकैप प्लेयर के रूप में। बट दोस्तों आयुष बदोनी जो कि अनकैप प्लेयर के रूप में, इनको भी 4 करोड़ में रिटर्न किया गया है। तो इन्हें टोटल जो है 5 रिटेंशन का इस्तेमाल किया है lucknow super giants ने, और जिसमें दोस्तों मात्र उनके पास एक अनकैप प्लेयर का कैप प्लेयर का जो इनके पास आरटीएम यानी कि राइट टू कार्ड मैच बचा है, जिसका जो वो मतलब ऑक्शन के दौरान जो है ये मात्र एक अनकैप सॉरी कैप प्लेयर को ये खरीद सकती है और उनके पास जो है 69 करोड़ रुपए बचे हुए हैं, सेफ बचे हुए हैं पर्स में। तो इसका ऑक्शन की बात की जाए तो रिटेंशन की बात की जाए दोस्तों, पूरन को रिटर्न करना बिल्कुल सही चीज़ था दोस्तों, उन पर इतना पैसा लगाना बिल्कुल सही था, क्योंकि जिस तरीके से ये खिलाड़ी हैं दोस्तों कि अगर ये चल जाती है तो धमाल तो मचा ही देते हैं। तो 21 करोड़ में इनको खरीदना बिल्कुल बेकार नहीं था। अगर ये ऑक्शन में उतरते तो 21 करोड़ भी इनके लिए कम पड़ जाता, जिस हिसाब से ये खिलाड़ी हैं दोस्तों। निकोलस पूरन को तो इतना पैसा लगाना बिल्कुल सही बात है दोस्तों। पूरन धोबी है ये, अगर ये धमाल मचा देते तो कहने की बात नहीं। सो बिश्नोई ये भी काफी अच्छा है, 11 करोड़ में पे खर्च करना बिल्कुल बेकार नहीं था। मयंक यादव पर भी 11 करोड़ बिल्कुल खर्च करना बेकार नहीं था, पर दोस्तों इसकी इंजरी का सवाल रह सकता है, क्योंकि दोस्तों अगर ये इंजर्ड रहता तो टीम के लिए 11 करोड़ नुकसान बन सकता है। फिर उसके बाद दोस्तों मोहसिन खान पर भी 4 करोड़ लगाना बिल्कुल सही था, आयुष बदोनी पे 4 करोड़, यानी कुल मिलाकर दोस्तों lucknow super giants ने भी अपने पैसों को काफी अच्छे तरीके से इस्तेमाल तो कर ही लिया है और उन 69 करोड़ उनके पास बचे भी हैं। तो नॉर्मली दोस्तों lucknow super giants का अच्छा रिटर्न है। और बात की जाए कि आखिर क्या इनके लिए बिग मूव्स, मतलब थोड़ा जो मुझे पसंद नहीं है, क्या नहीं पसंद है वो देखने मिल पाता कि RAHUL को इन्होंने रिटर्न नहीं किया, जो कि उनको रिटर्न करना भी चाहिए था। फिर दूसरा नाम था मार्कस स्टोइनिस, ये भी अच्छा ऑलराउंडर थे, इनको भी रिटर्न करना चाहिए। आप कम पैसा देकर इनको रिटर्न कर सकते थे।
और दूसरा नाम दोस्तों Quinton de Kock. Quinton de Kock तो अच्छे ओपनर थे, उनको भी रिटर्न करना चाहिए था। और दोस्तों कृणाल पांड्या, चलो दोस्तों कृणाल पांड्या को भी रिटर्न करना चाहिए था, पर दोस्तों उनको नहीं किया था, नहीं किया। पर दोस्तों दो नाम मुझे ऐसे दिख रहे थे जो कि शायद इनको रिटर्न कंफर्म इनको करना चाहिए था, क्विंटन डिकॉक और एक केएल RAHUL। तो इन दोनों में किसी एक को रिटर्न तो कर लेना चाहिए था, पर दोस्तों इनके पास बल्लेबाज ओपनर काफी थे, तो जाहिर सी बात दोस्तों नहीं भी किया तो बेहतर ही किया। तो मानते हैं नॉर्मली से lucknow super giants का ये Retention रहने वाली है। अब सवाल ये उठता है दोस्तों कि आखिर lucknow super giants कैप्टनसी किसको दे सकते हैं। तो दोस्तों कैप्टनसी के लिए वन ऑफ द बेस्ट नाम आता है हमारे सामने, एक ही नाम, वो भी निकोलस पूरन, और उन्हीं को ही जो ये टीम जो है कैप्टनसी देगी भी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों। अगर आप लोगों ने भी तो हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं की, जिसके नाम है Cric Ammy, जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।